गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज हम लोग मैथ में एक्सरसाइज वन एफ़ स्टार्ट करेंगे, जिसमें फ़र्स्ट क्वेश्चन है make three digit numbers using the given digits यहाँ जितने भी डिजिट्स दिए गए हैं, इन सभी डिजिट्स का यूज़ करके आपको थ्री डिजिट वाले नंबर्स बनाने हैं। जैसे क्वेश्चन नंबर वन देखिए, यहाँ जो डिजिट दिए गए हैं, जैसे एट टू और फाइव तो इन डिजिट्स का यूज़ करके आपको थ्री डिजिट वाले अलग अलग नंबर्स बनाने हैं। जैसे एट टू फाइव से कौन कौन से नंबर बन सकते हैं? Eight hundred twenty five, eight hundred fifty two, five hundred eighty two, five hundred twenty eight, two hundred eighty five और टू हंड्रेड फिफ्टी एट। तो ये सभी नंबर्स एक दूसरे से बिल्कुल अलग हैं, लेकिन इन सभी नंबर्स में ये सभी नंबर्स एक ही डिजिट से बनाए गए हैं। जैसा क्वेश्चन में दिया गया था, एट, टू और फाइव, इन्हीं तीन डिजिट्स का यूज़ करके यहाँ अलग अलग नंबर्स बनाए गए हैं, जो सभी थ्री डिजिट के नंबर्स हैं। अब क्वेश्चन नंबर सेकेंड देखिए, यहाँ नाइन, थ्री और सिक्स ये तीन डिजिट दिए गए हैं, तो हम इन्हीं तीन डिजिट का यूज़ करके अलग अलग थ्री डिजिट वाले नंबर्स बनाएँगे। तो इन डिजिट से कौन कौन से नंबर बन सकते हैं? Nine hundred sixty three, nine hundred thirty six, six hundred ninety three, six hundred thirty nine, three hundred sixty nine और थ्री हंड्रेड नाइन्टी सिक्स। तो इन डिजिट से ये सभी नंबर्स बनाए जा सकते हैं। ये सभी नंबर्स एक दूसरे से बिल्कुल अलग है, लेकिन ये सभी नंबर्स एक ही डिजिट से बनाए गए हैं। जैसा क्वेश्चन में दिया गया था नाइन, थ्री और सिक्स, तो इन्हीं तीन डिजिट्स का यूज करके यहाँ अलग-अलग नंबर्स बनाए गए हैं। तो इस तरह हम क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। अब नेक्स्ट है वन ज़ीरो फोर, तो इन्हीं डिजिट का यूज करके आपको थ्री डिजिट वाले अलग-अलग नंबर्स बनाने हैं। तो यहाँ बनाया गया है one hundred four, one hundred forty, four hundred one और फोर हंड्रेड टेन। तो वन ज़ीरो फोर से सिर्फ फोर ही नंबर्स बन सकते हैं। अगर हम वन ज़ीरो फोर से अगर एक नंबर ऐसा बनाते हैं ज़ीरो वन फोर, तो ये थ्री डिजिट का नंबर्स नहीं होगा, क्योंकि ज़ीरो लिखने पर ये थ्री डिजिट का नंबर नहीं होगा, क्योंकि इसे हम पढ़ते हैं फोर्टीन जो टू डिजिट का होता है, इसलिए हम नंबर के आगे ज़ीरो नहीं लगाएँगे, क्योंकि लगाएँगे तो वो टू डिजिट का हो जाएगा, लेकिन आपको यहाँ थ्री डिजिट का नंबर लिखना है।
इस तरह से क्वेश्चन नंबर वन को आप कंप्लीट करोगे। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है second, make three digit numbers and fill in. यहाँ जो डिजिट्स दिए गए हैं इन डिजिट से आपको थ्री डिजिट वाले नंबर्स बनाने हैं और ब्लैंक्स को फिल करना है। यहाँ ये सभी डिजिट्स दिए गए हैं, इन्हीं डिजिट्स का यूज करके आपको थ्री डिजिट वाला सबसे स्मॉलेस्ट नंबर और सबसे ग्रेटेस्ट नंबर बनाना है। जैसे क्वेश्चन नंबर सेकेंड लेते हैं, यहाँ थ्री डिजिट दिए गए हैं, सेवन, वन और फाइव। तो इन तीनों डिजिट का यूज करके आपको सबसे पहले सबसे स्मॉलेस्ट नंबर लिखना है। तो हम स्मॉलेस्ट नंबर लिखने के लिए सबसे स्मॉलेस्ट डिजिट से स्टार्ट करते हैं। तो सेवन, वन और फाइव में सबसे स्मॉलेस्ट डिजिट वन है और स्मॉलेस्ट डिजिट से स्टार्ट करके धीरे-धीरे हम बड़े डिजिट की ओर बढ़ते हैं। तो वन लिखने के बाद आपके पास दो डिजिट हैं, सेवन और फाइव। तो इनमें से सबसे स्मॉलेस्ट कौन सा है? फाइव। तो फाइव लिखेंगे, फिर लास्ट में सेवन है तो हम यहाँ सेवन लिखेंगे। इस तरह से हम स्मॉलेस्ट नंबर लिखेंगे। और यहाँ ग्रेटेस्ट नंबर भी आपको यहाँ लिखना है। तो जब आप ग्रेटेस्ट नंबर लिखोगे तो सबसे बड़े डिजिट से स्टार्ट करोगे और धीरे-धीरे स्मॉलेस्ट डिजिट की ओर बढ़ोगे। तो सेवन, वन और फाइव में सबसे ग्रेटेस्ट डिजिट सेवन है तो आप सेवन पहले लिखोगे। उसके बाद सेवन लिखने के बाद वन और फाइव में सबसे ग्रेटेस्ट फाइव है तो फाइव लिखेंगे, फिर वन है वन लिखेंगे। इस तरह हम स्मॉलेस्ट और ग्रेटेस्ट नंबर लिखेंगे। अब यहाँ क्वेश्चन नंबर फर्स्ट देखिए, यहाँ तीन डिजिट दिए गए हैं, एट, ज़ीरो और सिक्स। तो इन तीन डिजिट का यूज करके आपको सबसे स्मॉलेस्ट और सबसे ग्रेटेस्ट नंबर लिखना है। तो जब किसी डिजिट में ज़ीरो शामिल हो और हमें स्मॉलेस्ट नंबर लिखना हो तो हम ज़ीरो से स्टार्ट नहीं करेंगे, ज़ीरो के बाद जो सबसे स्मॉलेस्ट है उस डिजिट से स्टार्ट करेंगे। तो ज़ीरो के बाद एट और सिक्स में सबसे स्मॉलेस्ट सिक्स है तो हम सिक्स लिखेंगे और सिक्स लिखने के बाद हम ज़ीरो को नेक्स्ट में रखेंगे। तो सिक्स के बाद हम ज़ीरो लिखेंगे, उसके बाद एट है तो फिर एट। और ग्रेटेस्ट नंबर लिखने के लिए हम सबसे पहले ग्रेटेस्ट डिजिट को सबसे पहले लिखेंगे। तो एट ज़ीरो सिक्स में सबसे ग्रेटेस्ट डिजिट एट है तो हम एट लिखेंगे। एट के बाद ज़ीरो और सिक्स में सबसे ग्रेटेस्ट सिक्स है तो सिक्स लिखेंगे और उसके बाद ज़ीरो।
इस तरह आप क्वेश्चन नंबर सेकंड देखिए यहाँ का। यहाँ थ्री डिजिट है, नाइन, सेवन और एट। तो इन तीनों डिजिट का यूज करके आपको सबसे स्मॉलेस्ट नंबर लिखना है। तो मैंने आपको बताया स्मॉलेस्ट नंबर लिखने के लिए आप सबसे पहले स्मॉलेस्ट डिजिट से स्टार्ट करोगे। तो नाइन, सेवन और एट में सबसे स्मॉलेस्ट डिजिट सेवन है, तो आप सेवन लिखोगे। सेवन लिखने के बाद एट और नाइन में सबसे स्मॉलेस्ट कौन सा है, तो एट है, तो एट लिखोगे। उसके बाद लास्ट नाइन है, फिर आप नाइन लिखोगे। और इसी डिजिट का यूज करके आपको ग्रेटेस्ट नंबर लिखना है। तो ग्रेटेस्ट नंबर लिखने के लिए आप सबसे बड़े, सबसे पहले ग्रेटेस्ट डिजिट से स्टार्ट करोगे। तो नाइन, सेवन और एट में सबसे ग्रेटेस्ट डिजिट नाइन है, तो आप नाइन से स्टार्ट करोगे। नाइन के बाद सेवन और एट में सबसे ग्रेटेस्ट कौन सा है, एट है, तो हम एट लिखेंगे। और एट के बाद लास्ट में क्या है, सेवन, तो हम सेवन लिखेंगे। अब नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिए, फोर फाइव ज़ीरो, इन तीनों डिजिट्स का यूज करके आपका स्मॉलेस्ट नंबर लिखना है। तो मैंने आपको बताया अगर किसी डिजिट में ज़ीरो शामिल हो तो हम ज़ीरो के बाद जो स्मॉलेस्ट है पहले उसे स्टार्ट करते हैं। तो ज़ीरो के बाद सबसे स्मॉलेस्ट फोर और फाइव में फोर है, तो हम पहले फोर लिखेंगे, उसके बाद हम ज़ीरो नेक्स्ट में देते हैं, फिर फाइव। अब इन्हीं डिजिट्स का यूज करके आपको ग्रेटेस्ट नंबर लिखना है। तो ग्रेटेस्ट नंबर लिखने के लिए आप सबसे बड़े डिजिट को पहले लिखोगे। तो फोर, फाइव और ज़ीरो में सबसे ग्रेटेस्ट डिजिट है फाइव, तो फाइव लिखेंगे। अब फाइव लिखने के बाद आपके पास दो डिजिट हैं, फोर और ज़ीरो, तो इनमें से सबसे ग्रेटेस्ट कौन है, फोर, तो फोर लिखेंगे। फिर नेक्स्ट में ज़ीरो है, फिर ज़ीरो देंगे। इस तरह आप एक्सरसाइज वन एफ कंप्लीट करोगे। Thank you.